हिमाचर प्रदेश विदान सभा चुनाव की तारिखों का एलान हो चुका है इसी के साथ राजनेतिक दल भी चुनावी परिक्षा देने के लिए तयार हो गए है हाला कि इसे बीच एक और चुनाव है जो चर्चाओं में बना हुआ है कॉंग्रस सद्यक्ष के लिए 17 अक्टूबर को मतदान होना है और 19 अक्टूबर को पार्टी को नया प्रमुख मिलेगा इधर भारत निर्वाचन आयोग ने हिमाचर प्रदेश में चुनाव की तारिख 12 नवंबर तै कर दी है इस लिहाँ से नए कॉंग्रस अध्यक्ष के सामने पहले की चुनावी राज्य में खास मदद मिलने की संभावना तो कम है इसकी वज़ा ये भी है कि ये यात्रा गुजरात और हिमाचर प्रदेश दोनों ही राज्य में नहीं जा रही है साथ ही जिस वक्त पहाड़ी राज्य में मतदान हो रहा है उस दोरान पद्यात्रा के महराष्ट में होने के आसार है कहा ये भी जा रहा है कि फिलहाल पार्टी प्रियंका गांधी वाडरा के चेहरे पर निर्भन नज़र आ रही है शुक्रवार कोई उन्होंने सोलन में रैली से हिमाचर प्रदेश में चुनावी अभ्यान का आगास कर दिया खबर है कि राज्य में जल्द ही तीन और रैलियां भी कर सकती है तैयारियों की लिहाद से प्रियंका और नए अध्यक्ष की सामने समय समय पर बड़ी चुनोतिया है इससे पहले प्रियंका उतर प्रदेश विदान सभा चुनाव में कॉंग्रिस की कमान समाल रही थी हालाकि पार्टी को बुरी तरीके से पराजय का सामना करना पड़ा था वहीं तैयारियों में भाजपा आगे निकलती हुई दिख रही है इदर भाजपा की ओर से प्रिधानमंद्री नैंद्रमोदी खुद मैदान में उतर आये हैं वो लगातार करोरों रुपए की विकास परियोजनाओं की शुरुवात कर रही है और कॉंग्रिस आम आदमी पार्टी पर निशाना साथ रही है अगस्ते के अंत से लेकर अब तक वो करीब 10 दिन गुजरात और हिमाचर प्रदेश में गुजाच चुके हैं कॉंग्रिस में शेशिपत पर मलिक आरजुन खडगे और शशी थरूर दावा कर रहे हैं और दोनों ही नेता फिलहाल अपनी अपनी उमिद्वारी के प्रचार में जुटे हुए हैं ताय कारिकर्म के अनुसार अगर 19 अक्टूबर तक कॉंग्रिस प्रमुक के नाम पर मुहर लग जाती है तो हिमाचर प्रदेश में मतदान की तारीक तक नए अध्यक्ष के पास तैयारियों के लिए लगभग तीन सप्ता का समय होगा राजे में 8 दिसंबर को मतगरना होगी फिलहार गुजरात में चुराव कारिकर्म का एहलान तो नहीं हुआ है विडियो डैस्क अमरजाला.डाट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें